नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करने वाले हैं रिलायंस पावर लिमिटेड के बारे में। रिलायंस पावर में जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज के दिन में हम एक बड़ी तेजी देखने को मिल रही है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पाँच प्रतिशत के आसपास काम यहाँ पर सर्किट देखने को मिलता है, जो कि जेटली अगर बात करें तो चार दशमलव छह प्रतिशत बढ़कर साठ पैसे की बढ़त के साथ फाइनली ये शेयर जो हमें बारह रुपये पचानवे पैसे पर देखने को मिल रहा है। तो बढ़े लंबे समय के बाद हमें इसमें जो है अपर सर्किट देखने को मिल रहा है और अपर सर्किट के साथ यहाँ पर हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो क्या ये अपर सर्किट आगे कंटिन्यू रहेगा और अपर सर्किट क्यों लगाए, क्या कारण है? साथ में ही जो भी इनके ऊपर खराब खबरें भी आई थी उनका क्या इंपैक्ट होता हुआ देखने को मिला है और आगे भी देखने को मिलेगा। सर जी जाएंगे स्पीड में डिटेल में, उससे पहले जो भी लोग नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में ही बेल आइकॉन भी प्रेस करते चले। अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखिए लास्ट फाइव डेज में अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं कोई खास हमें मेजर चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। पॉइंट सेवन सात प्रतिशत की गिरावट ही देखने को मिल रही है। अगर हम लास्ट वन मंथ की बात करें तो डेढ़ परसेंट की जो है हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है और अगर हम लास्ट सिक्स मंथ की बात करें तो पाँच प्रतिशत यानी कि बेसिकली लास्ट के छह महीनों में अगर हम देखेंगे तो ना कोई इसमें बड़ी तेजी आई है ना कोई इसमें हमें बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं सत्रह सौ अठारह के आसपास का इसने हाई लगाया था, वो भी काफ़ी पुरानी बात हो गई, ठीक है। और उसके बाद से लगातार जो है एक ही लेवल पर हमें एक घूमता हुआ देखने को मिल रहा है। खासतौर से जो बड़ी गिरावट है वह मैं तब से देखने को मिल रही है जब से इनके ऊपर जो है बेसिकली सेबी ने आरोप लगाए थे और सेबी ने जो है इनके जो बेसिकली मालिक है अनिल अंबानी जी, उनके ऊपर जो है कई सारे हैवी रेस्ट्रिक्शंस लगाए थे कि अब आप जो है फाइनेंशियल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व नहीं हो सकते हैं, कोई भी नई प्रकार के फंड के साथ इन्वॉल्वमेंट आपका नहीं हो सकता है, किसी भी कंपनी में पैसा वगैरह नहीं लगा सकते। तो बहुत हैवी रेस्ट्रिक्शन जो है इनके ऊपर लगाते हुए देखने को मिले थे, जिसके बाद जो है प्रेशर काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिला, जिसके चलते जो है बेसिकली अनिल अंबानी जी ने रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रा के जो पद हैं उससे इस्तीफा तक यहाँ पर दे दिया। तो अब इसके बाद क्यों तेजी हमें देखने को मिल रही है, तो चलिए हम लोग बात कर लेते हैं इसके बारे में। लेकिन मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी जो है लंबे समय से वीडियो नहीं बना पाया है, ठीक है। तो आगे से हम लगातार इस टॉपिक को कवर करते रहेंगे, तो जो लोग भी चैनल से जुड़े हैं वो लोग जरूर जुड़े रहे, ठीक है, और सब्सक्राइब वगैरह कर लें। जो लोग नए हैं अब यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा आर्टिकल है और इसमें जो है काफ़ी अच्छे तरीके से बात की गई है और इससे आपको समझ में भी आएगा कि जो हमें यहाँ पर तेजी क्यों देखने को मिल रही है, क्या कारण संभावित कारण हो सकते हैं। ये देखिए भाई अनिल अंबानी रजा ने डायरेक्टर ऑफ रिलायंस पावर हैं रिलायंस इंफ्रा। अब यहाँ पर जो आप देखेंगे कि Reliance group chairman Anil Ambani ऐसा step down as director of Reliance Power and Reliance Infra फंदा से भी orders train from trade in security job in गैसों set with any listing companies, ठीक है। तो ये जो है इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बैन लगाया गया था, साथ में इनके ऊपर ही अकेले नहीं, साथ में इनकी कंपनी रिलायंस होम फाइनेंस के ऊपर, साथ में तीन लोगों के ऊपर। और ये जो है आप तीन नाम देख सकते हैं, अमित अपना, रविंद्र सुधाकर, पिंक सारसा। अब ऐसा क्यों हुआ था कि ये जो है आरोप क्यों लगाए गए थे? क्योंकि जो रिलायंस होम फाइनेंस है ये बेसिकली होम फाइनेंस कंपनी का काम है, जिसके मालिक जो अनिल अंबानी जी हैं, इसके पैसे के साथ छेड़छाड़ जो है यहाँ पर देखने को मिली थी।
इसके पैसे को जो है, जो भी आरोप लगाए थे वो मैं आपको बता रहा हूँ एग्जैक्टली किस बेसिस पर क्या हुआ है, ये कहीं भी किसी भी न्यूज़ आर्टिकल में कवर नहीं किया गया। आरोप लगाए लगाए गए थे कि भाई इसके ज़रिए जो है इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग का काम किया है और जो है कई सारे जगह से पैसा घुमाकर जो है वो वापस से लाया गया है, जो कि बेसिकली मनी लॉन्ड्रिंग होता है। तो ये सारे प्रकार के जो है आरोप है इनके ऊपर लगाए गए थे और फर्जी जो है रिकॉर्ड शो करने के भी आरोप लगाए गए थे, जिसके चलते जो है इन्हें तीन महीने के लिए सस्पेंड किया गया है। किसी भी प्रकार की फाइनेंशियल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होने के लिए अब यहाँ पर जो है रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रा की तरफ़ से स्टेटमेंट सबमिट किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि जो है अनिल अंबानी जी, जो कि नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने ये अपने पद से अब इस्तीफा दे रहे हैं या अपने पद से स्टेप डाउन कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो है एक ओवरऑल स्थिति यहाँ पर बनती नज़र आई है। अगर हम यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हैं board of director of the company unanimously the post full trust Ambani leadership invaluable contribution to its training company through great financial challenges and win potential he defied course of the coming financial year. तो ये जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है, ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। ठीक है, बड़ा पैराग्राफ के हिसाब से नहीं है, बड़ा जो है ये वजन के हिसाब से। तो बेसिकली इसमें क्या कहा गया है, और यह कहा गया कि जो भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं इन, इन्होंने कहा है कि इनका जो है पूरा भरोसा है अनिल अंबानी जी की लीडरशिप पर और उनके कंट्रीब्यूशन तक। और इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने कहा कि जो भी हमारे पास अभी बड़े बड़े फाइनेंशियल चैलेंजेस चल रहे हैं, इनको जो है अनिल अंबानी जी जरूर खत्म करेंगे और साथ में ही जो इनकी सारी कंपनी है, खासतौर से आर पावर इंफ्रा, इनको जो है लेट फ्री बनाने का काम करेंगे आगे आने वाले फाइनेंशियल ईयर में। तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है और इससे पता चलता है कि जो बोर्ड है उसको अभी भी जो है पूरी तरीके से अनिल अंबानी जी के ऊपर भरोसा है। अब देखिए आगे क्या होगा, क्या नहीं होगा, डॉक्टरी बन पाएंगे, नहीं बन पाएंगे। ये एक बहुत ज़्यादा कठिन काम है कि कंपनी ऐसा कर पाए, क्योंकि ऑलरेडी जो है लॉस मेकिंग कंपनीज है। ठीक है, तो कैसे डेट फिलिप बनेंगी ये तो अभी कोई नहीं जानता है, मगर जो भी स्टेटमेंट उन्होंने कहा है ये ऐसा है और अगर ऐसा हो जाता है सच में तो बहुत ज़्यादा एक बड़ी बात होगी और बहुत ज़्यादा अच्छी बात भी होगी, खासतौर से उनके लिए जिनके पास इस कंपनी के बड़ी मात्रा में शेयर्स बड़े बड़े लेवल ऊपर ऑलरेडी है। ठीक है, अब कंपनी ने साथ में क्या किया है, तो यहाँ पर मैं यह भी बता दूं कि अगर ये हटेंगे अनिल अंबानी जी तो कौन बनेगा अगला, जो है अगला व्यक्ति कौन होगा जो इस पद को संभाल लेगा। तो यहाँ पर एक नाम जो है ये निकल कर आया है और ठीक है, ये नाम दिन का ये नाम है राहुल सरीन। ठीक है, तो ये राहुल सरीन जो है ये एक सिविल सर्वेंट हैं, ठीक है, और इनका जो है पब्लिक सर्विस में 3035 साल से ज़्यादा का रिकॉर्ड है और ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक सेक्रेटरी के पद से रिटायर हुए हैं और फिलहाल जो है एफोनिया प्राइवेट लिमिटेड के ये डायरेक्टर हैं। तो ये जो है यहाँ पर हमें स्थिति बनती है देखने को मिल रही है, जिसके चलते जो है मार्केट में एक सेंटीमेंट ऐसा बनाए कि इस शहर में जो है वापस से हमें तेजी आती भी देखने को मिल रही है। साथ में यहाँ पर एक और खबर जो है वो क्या, इसके बारे में मैं आपको बता दूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नशीली चीज़ों की। बेसिकली हमारा नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल है या to receive notice from Piramal Capital under IBC, ये रिलायंस पावर के द्वारा कहा गया है। अब इसमें है क्या, बेसिकली आप देख सकते हैं कंपनी सिरदर्द पीरामल कैपिटल हाउसिंग फाइनेंस आसानी से to bankruptcy proceedings games Reliance Power animate subsidiary Reliance Natural Resources Limited related हुआ फाइनेंशियल क्लेम ऑफ पाँच सौ छब्बीस पॉइंट वन शून्य यूरो शून्य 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 R N R L. R N R L कौन है? तो रिलायंस नेचुरल रिसोर्सेस लिमिटेड है। तो यहाँ पर जो पीरामल कैपिटल हाउसिंग फाइनेंस में जो है बैंक्रप्सी के जो भी प्रोसीडिंग है रिलायंस पावर के खिलाफ जो है इन्होंने शुरुआत करी थी और इनका जो ओवरऑल यहाँ पर क्लेम है वो है 526 10 लाख का। रिलायंस नेचुरल रिसोर्सेस लिमिटेड से, ठीक है। तो ये जो है इसमें कौन कौन सी क्या क्या कंपनी आ जाती है तो ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर Reliance Infratel, Reliance Capital, Reliance Naval and Reliance Telecom जो है ये फिलहाल इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के अंदर है, यानी कि उन्होंने बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया है। अब ये जो है इसे इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के अंदर है। अब आगे जो अगर प्रोसेस पूरा कंप्लीट होता है तो फिर देखा जाएगा कि भाई क्या होता है, क्या कंपनी को कोई और कंपनी एक बार करती है या जो भी होता है वो आगे पता चलेगा। और इनके ऊपर जो भी इतना सारा कर्जा है ये कैसे चुकेगा, तो ये जो है देखने वाली बात होगी, ठीक है। हालांकि रिलायंस पावर में अभी भी काफ़ी ज़्यादा एसेट्स वगैरह है, अभी भी रिलायंस पावर जो है कॉन्ट्रैक्ट वगैरह उठा रही है, तो इस कंपनी को अभी जो है फिलहाल यहाँ पर हमें जाते हुए देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा इसमें महत्वपूर्ण हमें जानकारी देखने को मिल रही है। तो इन सारी जानकारियों के चलते यहाँ पर शेयर ने जो है एक अच्छा रिस्पॉन्ड किया है। खास तौर से जो है राहुल सरीन को डायरेक्टर या नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पद के लिए अपॉइंट किया जाएगा। इसको लेकर मार्केट काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। रिलायंस या रिलायंस पावर के शेयर को लेकर बुलाई गई वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक, सरकार ने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना बोले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चंदन।